जोटिस साथी यूटूब चानल एरर बशिरोन भयका संपुन दर्शक बिन्दहरु हारदिक नमस्कार साम्मा अज़ुरको 25-23, 23 के स्गौवतं येस जोतिस साथ यूटूब चानल का माध्यमबाट हम्योरली अजुर का लागी जोतिस बास्तु धर्मदर्शन संस्कृतिर परंपरा संगा संबंदित नया नया सामागरियु पस्तित गर्दे आई रहे का छूँ। येदि आमरो यूटूब चैनल सस्क्राइब गार्ना बने ना बोलनु अला र सात्मा रहे को बेल आइकन पने थेचरु बाये बने देखी हजर अरुपनी आमरो परिवार मा जोडिने शक्रों अने छाूँ। प्रत्यक दिन नया नया सामागरिका साथ उपस्तित हुनेक्रम मा आजपन योटा नया विशेवस्तो का साथ हमेर उपस्तित बही सक्ये का छूँ। आधको विशाई रहे को छा तिहार का समय मा देवसी वहलो कीन ख्यालें चाता। एसको पौराणिक महत्तोक्य चा भन्ने विशाई मा विशेष जानकारी लियर आयका छू। हजुर आमियोर को घर आगान मा तिहार भित्री सक्ये को छू। बिविन्न अबस्तर हरु मा बिविन्न खाल का बाद्य बादन का साधन हरु को प्रयोक गारे रहू। बिविन्न खाल का सांस्कर्तिक पर्वयरु मनाउने क्रम मा तिहार पर विशेष आस्कर्तिक पर्व़ कारुप मा आमियर्ज आयरायीं का छुहु। तिहार बन्ने बित्तिक है आमिले सप्तरंगी टिकाला समझें छाऊं। तिहार बन्ने बित्तिक है आमिले मकमली माला समझें छाऊं। सईपत्रिको माला समझें छाऊं। रए यसका साथ साथ में आमिले देवसी भहिलो पनी बिर्शन सक्धाय नाऊं। तर देरेई पक्षे बाट आमिलाई देवसी वहिलो किना खेलियेको हला भन्नेखाल का जिग्यासारू आयका कारण, हजुदर को यही जिग्यासालाई परिपुर्ति गरने उद्देश चेले, आजा हमी एस सामागरीमा देवसी वहिलो खेलनों को पौराणिक महत्तो के सता, इ जब लंका मा राजा रामले विजे आशिल गरी सके पची उनको गंतब्य बिंदु अयोध्या थियो, तेसे ले उनी अयोध्या फर्किने क्रम मा थिये, पने रामले राबन को बद गरेरा, लंका मा पने रामराज्या इस्थापना गरेरा उनी जब अयोध्या फर्किदेशन भन्नेकुरा को शंकेत अयोध्य बाशियोर थापाए तेस पचे अयोध्य बाशियरू अत्यनते खुशी मनाउं गरी रहे का थिये, अत्यनते हर्शित भई रहे का थिये शिरी रामचंद्र को स्वागत्मा अयोध्य बाशियोर ग्यू का बत्ती बाट दिपावली बनाए अत्यनते अध्यारो रात्री थियो ते रात्री का समय मापनि अयोध्य बाशियोर ले कपाश को बत्ती जुन घ्युओमा मोलेर बालाई थिये, ते बत्ती ले शिंगो अयोध्य नगर ने जकी जकावु देखिये को थियो अत्यन्तई ज्वाजवल्ले मान देखियेको थियो तेसे क्रम्मा रामको आगमन भयो रतियो रामको आगमन होदा प्रत्यक का घर हरू प्रत्यक का आगन हरू रा प्रत्यक का गल्ली गल्ली हरूमा दिपावले थुलो श्वागत गरी रहेको थिये रत्ति अयद्य बासी और ले रामचंद्रको स्वागत का लागी देवसिरी राम आम्रा राम देवत्ता हुन भन्ने नारा लगाउना का लागी और ले देवसिरी राम भनेर हर्च उल्लास गर्दै मना कथिये बनेर बनेंचा यसे क्रम्मा चाइएं देवसिरी राम भन्दा भन्दा देवसिरी राम भाय छारे अनी यसको अपा ब्रामचंव हुँदै देवसिरी और देवसि और भाय लो जस्ता सब्दावलीको विकास भाय को हो भनेर भन्ने चलन पनी रहादी आहरेको छा दिवसे किन ख्यलिन चा भन्ने क्रम मा बली राजा को प्रसंग अपनी उत्ते के आउंचा। बली राजा प्रिथिविमा राज्येगर ने एक सक्ति साली राजा थिये। एक धनाड्डे राजा थिये। उनी अत्यनते दानी थिये। उनी अत्यनते प्रतापी थिये। और उनले प्रत्यक दिन कुनेने कुने यहटा बस्तो दान न गरीकन आपनो नियमित भोजन गर दाई ना थिये। बली राजा को यो दान सक्ति वाट शिंगो विष्णु लोक पनी थरकमान उना थालेको थियो। बली राजा ले अधिक दान गरेका कारण ले गर्दा। अनि केही देवता हरुले विष्णु भगवान का अगाड़े पुगेरा चाहीं बली राजा का कारण आमियर उचायामा परेऊ। आमियरको अस्तित्तो ने लोप होने भायो। रश्चिंगो स्वर्ग लोग समेत कमपैमान उना थालेव भणर भगवान विष्णु लाई इस्तुति गरेचन प्रार्थना गरेचन। भगवान विष्णु पनी बली राजा लाई केही नियंत्रन गरने उद्देशिले चाहीं बली राजा का अगारी उपश्चित हुनु बाये चाहीं बामन अवतार का रुपमा। बामन को अर्था बाउन्य अत्यन्ते होचो पुड को मानचे का रुपमा। बली राजा का अगारी उपश्चित हुनु बाये चा। और बामन रुपी विष्णु भगवान ले भननु भाई चा के बली राजा तिमी तो अत्तेन्ते प्रतापी छओ, तिमी तो अत्तेन्ते दानी छओ, तिमी तो हरेक बस्तु दान गर चओ प्रत्यक दिन कुणे ने कुणे बस्तु दान न गरिने भोजन पनी गर धेरू तेसेले मला पनी केई लिने एक्षिया भयो तिमले मला दिन शक्षव दिन छव भनेर बामन रुपे विश्न भगवानले बली राजा का गाड़ी 2200 वायचा बली राजा दिन मा प्रत्यक योटा बस्तु दान गरिर मात्रे भोजन गरने भायका कारण योटा होचो पुड को मानचे आयरा केई बस्तु दिन छास मलाई म माक्षू भनेर भनेर अत्यनते अनुठो मानदे भनेशन तिमले जे माग छवु मा तिमला दिन छवु। भानेरा बच्चन बद्धा भायेशान। तेसे क्रम्मा त्यो बामन रुपी विष्णु भागवानले क्ये भन्नु भायेशा भाने। तेसे भाये मलाई राखना का लागी तीन पाउज जमिन चाहियो। तिमला मलादिन चाहियो। मलाई तीन पाउज जमिन दान गारा भानेरा बामन रुपी विष्णु भगवानले बली राजालाई भन्नु भाये छा। बली राजाला पनी क्ये परे छा बने यो विश्णु भगवान को छल वला भन्नी अनुमान पनी भायना सोंचना पनी सके नन योटो जाबो पूड को मांचे आयरा तीन पाउ जमिन माग देशा मैंले कत्रा कत्रा ठुला ठुला बसतु दान गरी रहेको छुँ भने जाबो तीन पाउ जमिन कती ठुलकुरा होता भन्नी स्वचे रहा होंचा भन्दिये तेस पचि जब बली राजा ले होंचा मतिमला तिन पाउ जमिन दान गर छुँ भने थे तेसाई बेलामा बामन रुपी विश्नु भगवान ले आपनो भैंकर रूप त्या बली राजा का अधारी देखाऊनों बायो बली राजाले संकल्पा गरेरा जब दान दिन चो भने को थियो तेसाई बेलामा बामन रुपी विश्नु भगवान को बिराहट स्वरूप देखी शाके पाचि तो बामन रुपी जुन बिराहट स्वरूप ले एक पाउ टेक दाखेरी ने शिंगो पिर्थिवी डाकिये चा दोस्रों टेक दाखेरी आकास पूरे डाकिये चा तेस पची ४ामन रुपी विश्नाओ बागवान ले बनन नुबाई चे अबहल मेंरों ॥ देसरों पाउती अजरेिभी चा एक पाव में में पिर्थिवी पाएं, दोस्त्रों पाव में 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 आकास नहीं पाएं, पने त्यस्त्रों पाव में में का राखां उता भानेर बली राजा का आगारी प्रश्ण गर्ण भाई छा त्यस्पची आफु जाल जहल मां परेकोर छलकपड का कारण ले आफु चाहिं तला परेकोरा महसुस गर्दे बली राजाले आपनो टाव को थापनो भाई छा, आपनो टाव को मां वासीर माथी और को पाव राखनो स्पानेर भांदा, विष्ण भगवान को पाव परनासार बली राजा भासीर पाताल लोग पोगेशन, अन्ते मा विष्णु शित उनले इस्तुति गरेशन की मलाई बर्षामा एक पलतक तीहार को ब्यालामा प्रिथिवी गुमनी अबसर दियोस, छलकपड का कारण गर्दा मैले आपनो राज्येपनी गुमाएं, शप्पई तर मलाई बर्षामा एक पटक, एमा पंचक का समयमा प्रिथिवी लोग गुमनी अबसर दियोस भानेर, विष्णु भगवान का अगारी योटा प्रार्थाना गर्नु भाईचा, इस्तुति गर्नु भाईचा, येस प्रार्थाना लाई स्वेकार गरेर, बली राजा लाई बर्षामा एक पल्टक, प्रिथिवी मा गुमनी अनुमाती भगवान विष्णु ले दिनुभाईचा, बली येही तियार को मुखामा प्रिथिवी तल गुमना आउंचन भन्ने विश्वास गले, बली राजा को स्वागत का लागे, दीप जलाईयेको हो, भन्ने प्रचलन पनी राएको स्वा, एसाई क्रम मा देवसीरी हरू बली राजा आउन नभ्याएको, और उनी अउरलाई बली ले पठाएको भनेर, ति देवसीरी अउरले बन्ने गर्शन वा भट्टाउने गर्शन, एसारी बली राजा आफई उपस्थित हुना नसके का परिस्थिते मा, ति देवसीरी हरू या ति भईले नी हरू आएरा, आमिलाई बली राजा ले पठाएका हुन भनेर, बली राजा के प्रति मुर्थेकारूप मा, देवसी भईलो खेलने प्रचलन चली आएको भनने, धार्मिक विश्वास रहेको छा, बने पौरानिक कारण पनी हो, यसारी इसित्री जाती हरू ले बली को स्वागत का लागे, बली गीत सोरूप मा, भईले गीत गाउने गरने और आउसी को रात मा, भईले नी खेलने चलन, चल्दै आए रहेको छा, तो पहला ही आजको सामागरी कस्तो लागयो, यो सामागरी का वारी में के जिग्यासा भाईका ख